वेलकम दोस्तो वीलेज इंफर्मेशन में आप सब का स्वागत है उम्मीद है आप सब अच्चे होंगे हमने कडिबन 20 दिन पहले निम्बू के पेड़ पे कलम लगाई थी गुत्ती कलम उसमें रूट आर्मन हुआ है के नि हुआ है वो भी देखेंगे और हमने केसे लगाई थी वो वीडियो के एन में दिखाएंगे दोस्तो वीडियो में बने रही है यह हमारा निम्बू का पेड़ है हमने इसमें कलम लगाई है दोस्तो देखें यहाँ पे कलम लगाई है गुत्थी कलम केते हैं उसको तो देखते हैं उसमें रूट हर्मन हुआ है के नहीं हुआ है फिर आपके साथ सेर करेंगे हमने केस से लगाई यह वो पहले हम निम्बू की डाल को काट देंगे फिर हम देखेंगे दोस्तों अभी देखते हैं उसमें रूट हर्मन हुआ है के नहीं हुआ है फाइनल यह हमारी निम्बू की कलम में रूट हर्मन हो चुका है देखें कितनी अच्छी तरह से हो चुका है देखें दोस्तों अब हमने कैसे लगाई थी वह आपके साथ सेर करते हैं तो वीडियो में इन तक बने रही है किसान भायो आपको टूइच छाल को उतार लेनी है गुल राउंड करके तो अभी वीडियो में बने रही है हम कैसे उतारते हैं एसे आप कलम लगाऊगे तो शो झाल देखे किसान भायों एसे आपको छाल को उतार लेना है देखे किसान भायों हमने थोड़ी से मित्टी लिये और गोबर लिया है और इसको अच्छी तरह से पानी डल कर मिक्स कर देना है और फिर हम कलम में मित्टी को लगाएंगे हमारे वीडियो में बने रहे है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें किसान भायों वीडियो बहुत ज़्यादा देखते हो पर सब्सक्राइब नहीं करते हो देखे ऐसे लगा देना है दोस्तों ऐसे आपको जहां पर हमने तुई चाल उटा लिए थी वहां पर थेली को अच्छी तरह से पेरा देना है और फिर दोरी की मदद से इसको अच्छी तरह से पेक करना है किसी भी जगह से हवा नहीं लेनी चाहिए अगर वह हुआ लेगी तो सक्सेस नहीं हो पाएगे हमारी कलम दोस्तों हमारी कलम तयार हो चुकी है और हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सेंट सस्क्राइब कर देना सस्क्राइब जरू करना दोस्तों